मिनिमम 5,000 रूपिया का आपको प्रडे का 5,000 आपको प्रोफिट मिल सकता है पाउडर बनाने के बिद्नेस में हरोज आप 5,000 का कमाई कर सकते हो उसमें सब लेबल खर्ट, सब मेंटेनेंस खर्ट, सब रो मटेर्ल सकर्ट, सब निकल के आप एक किलो की पिछे 5 रूपिज और ये पूरा आप एक दिन में 1,000 किलो निकल सकते हो तो आपको 5,000 रूपिया की रोज कमाई कर सकते हो नमस्कार दोस्तो आज हम डिटर्जन पाउडर बनाने का बिद्नेस के बारे में जानेंगी दोस्तों ये बिद्नेस रोज हर दिन चलने वाला बिद्नेस क्योंकि हर व्यक्ति को कपड़े घणे का पड़े भारे में जहुकर होती है इसलिए ये भी दिद्नेस रूंक़र को समझाहे अप हमारे कितेज़न पाउडर बैसी करें हरे घर के अंद्र यूज होता है है और हर छोटे बड़े घर के अंदर कपड़ा धोने की requirement होती है और सब जगह पे detergent powder यूज होता है detergent powder बनाने के लिए तीन टाइब का machine का requirement है mixer machine उसको powder mix होता है दूसरा उसका screening machine उसमें powder छंदा है और तिसरा उसका sealing machine उसका pouch का sealing करने के लिए और यह हैं किस तरह से बना सकते है यानि कि इसमें कौन-कौन सी हिसाब से कितना प्रोडक्षन करना है वह हिसाब से उसका भी पावडर का मशीन लेना पड़ता है तो इस सब से पहले उसमें आपको ड्राइ मटेरेल डालना पड़ता हैं ड्राय मटेल डालने के बाद इसमें तूरं लिक्विड मटेर डालो तो मिक्सर मशीन में मिक्सिंग हो गया यह मिक्सर मक्स में मिक्सर के मषीन को on and cover two minutes dev離 चलाना है दो मिनिट में आपका पावडर तैयार हो जाएगा पावडर तैयार होने के बाद उसको निकाल के सिदा स्क्रीनिंग मसीन में डालना उसका ये छनना मसीन है और उसको स्क्रीनिंग मसीन भी बोल सकते हो screening machine में powder छंजाता है uniform हो जाता है उसमें कोई waste नहीं निकलता है यह machine use करने का बड़े से बड़ा फाइदा यह है कि उसमें कोई waste नहीं निकलता है पूरा powder हमको पूरा का पूरा मिलता है screening machine में से निकला हुआ material है सिदा उसको पूली तिन में पावडर को मैं घ्क करके ये सीलिंग मचीन ऊसका पाउच सीलिंग मसीन में सेल करना पड़ता pasta करने के बाद आपस्ण उसको मार्केट में बेज सकते हो उतना इस प्रोसेस अब हो चोटा प्रोसेस और आपका पावडर तहला हो जाता है उसमें तीन चार जातना केमिकल आता है एक तो सोडा एस एसिड सलरी पानी कलर एस्टी पीपी वगेरा सब अलग अलग वो तो जब आप मशीन हमारे पास लेने के लिए आएंगे तो हम आपको पूरा डीटेल से समझाएंगे यदि आपको जरूरत पड़ी तो हम आपके पास टेक्निशन बेजेंगे और आपका पूरा प्लांट सेट अप करके हमारा टेक्निशन वापस आएगा दोस्तों डिटेर्जन पाउडर किस तरह से बनाया जाता है तो वह सारी प्रोसेस जब आप यह मशीन नरी खड़ी दोगे तब आपको पूरा प्रोसेस आपको सिखा दि सकते हो मतलब कि एक सर्विसिंग मेंटेनेंस किस तरह का होता है पहले तो यह मशीन बहुर स्टेडी है यह मशीन में ऐसा कोई पात साल तक कोई मेंटेनेंस का प्रोब्लेम आता नहीं है खाली आपको हर साल में एक बार उसके गेरवक्स के अंदर ऑइल चेंज करके नजा डालना पड़ता है बस वही उसका मेंटेनेंस है बाकी मशीन एकदम स्टडी रहता है फिर भी उसमें दो टाइप का मशीन है एक माइल स्टील मट्रियल का बनता है और एक स्टेंले स्टील मट्रियल माइल स्टील में क्या है को उसमें एसीड स्लरी वगेरा यूज होता है तो वो जंग खाने का प्रोब्लेम आता है फिर भी वोल पात साल सा उसमें कोई प्रोब्लेम नहीं आता है लेकिन आपका थोड़ा बढ़ा सब बढ़ाओ तो उसमें स्टेनलेस्टिल का जो मॉडल हमारा है वो लॉंग लाइफ हो जाएगा आपको मशीन का मैंटनेंस बहुत कम करना पड़ेगा फाली मैंटनेंस के तोर पर एक ही चीज का ध्यान करना है गेर बॉक्स के अंदर ऑईल हर साल में एक बार चेंज करना है यदि आपका मशीन ज्यादा चलता है हर रोज आण गंटा पूरा चलता है तो उसमें छे महीने में या तो चार महीने में ऑली चेंज करो वह तो जब आप खरीद हो तब आपको कस्तेमर को समझा देंगे पूरा का पूरा दोस्तों जब आप मशीन दो गए तो उसका रख रखाव किस तरह का करना है सारीस कीक ही करने है मैंटेमस किस तरह का होता है वह पूरी דीटियल आपको यह सागर समझाय देगे और आपको क्वाशन लेने के बाद भी आपको कोई भी प्रॉब्लम हुआ तो भी आपको पूरा याल्प करेंगे dir मसीन नरी है वो कितना वाट मतलब की का पावर कंजम्शन कितना होता है मोटर कितनी हो किस तरह की होती है पावडर बनाने के लिए खाली मसीन दो मिनिट चलता है अनली फर टू मिनिट पावडर को मिक्स करने के लिए खाली दो मिनिट का मसीन चलना जरूरी है तो उसमें पाव जो हमारा है वो अपने सिंगल फेस घरेलू बिजली पे भी चल सकता है उसके अधीक में जातो तो आपको थ्रीफेस कनेक्शन लेना पड़ता है दोस्तों एक फाइदे की चीज है यह फाइदा है कि अपने घर पी के बिजली से भी आप इस मशीन को चला सकते हो यह आपको ज् आपको यह बेजिक मेरा यह बेजिक प्लान्ट वेश्ट्स इसकी कोष्ट करे। सवा लाग से लेके पूने दो लाग तक में पूरा प्लांट सेट अप हो जाता है उसमें 18% GST और ट्रांस्पोर्टेशन चार्ज अलग से लगता है और यह तीनों तीन मशीन आपको इतनी छोटी फूजी में आपका काम कर सकते हो यह बनाने के लिए आपको मिनिमम तीन से चा कर दो दो लिए तो आपका उसमें वर्किंग के मिस्टिनरी भी आजे गया और वर्किंग कैपिटल भी आ गया और पैकिंग मट्रीयल भी आ गया तो बेजीकली यह डिटर्जन पावडर का एकदम चोटे से छोटा जो प्लांट है यह 3-6 लाक रूपिय में स्टार्ट हो जा प्लांच रूपिया है कि शुरुवात में फिर बात में आप अपना ब्लांड नेम जमा लेंगे आप पर्चेसिंग मौर पर्चेस करेंगे यानि कि रो मट्रियल बल्क कॉंटिटी में खरें देंगे तो आपका प्रोफिट बढ़ भी सकता है और छोटे से छोटा प्लांट आपको रोज का आप एक तन बना दिया एक तन बेज दिया तो मिनिमम पाँच हजार रूपिया का आपको प्रोफिट मिल सकता है पाउडर बनाने के बिद्नेस में हरोज आप पाँच हजार कर कमाई कर सकते हों सब लेबल खर्ट सब मेंटेनेंस खर्ट सब रो मत्रील कर सम निकल के आप पाट किल्यों की पीछे फाई रूपीज और यह पूरा आप एक जिन में हजार किलों निकाल सकते हो तो आपको कंपने का पाउच भी बना सकते हो और पैकिंग भी आप बना सकते हो तो यह मैं किस किस तरस की सहाथा दे सकते हो मतलब कि उसको ट्रांस्पोर्टेशन या एडवांस में या किस तरह का दे सकते हो रुनत भाई कस्तमर इस गौड सबसे पहले तो कस्तमर भगवान है आपकी चैनल के मज़्यम से कस्तमर जो हमारा कॉंटेक्ट करेंगे आप हमारा टेलिफोन तेरा सब भेजेंगे मशीन के बारे में पूरी इंफर्मेशन देंगे दूसरा हमारा रेट का हम उनके साथ शेयर करेंगे रेट उनको रेट उनका कॉमेर्चल सेट अप हो गया तो वह हमको ओडर करने के टाइम पर हमको एक 40% एडवांस हमारा एक बेजिक जो सिस्तम है तो वह 40% एडवांस भेजना पड़ेगा चाहे वह टैलिफोनिक भी ओर कर सकते हो वीडियो कॉलिंग से हमारा फैक्टरी देख सकते हैं और तीसरा ऑप्षन है उनको हमारी फैक्टरी में आना है तो वह भी आ सकते हैं और देखने के बाद ओभी ओर दे सकते हैं और उनको यह करने को ट्राइल बहते हैं हमारा फोटोग्राफ्ट वगेरा बेद देंगे बैलेंस पेमेंट के लिए पर फोर्मा इन वेंट बेदेंगे वह प्रोड़ने का पूरा पूरा एक सिस्टम रहता है मचीन को पूरा कम्प्लेट में यह ट्रायल रं करके चालू करके उसका देख पेखने के बाद यह सारे के सारे Masheen हम उनको अच्छी तरह से पेक करके यानिकी Scratch Packing, Box Packing नहीं होता है गुजराच के अंदर या गुजराच के बाहर जाना है इंडिया में तो वहां पर Box Packing करने की जरूरत नहीं है क्याँ कि हमारा Masheen फूरा डेलिकेट नहीं होता है बहुत study machine रहता है तो यह machine को transport में हम डाल देंगे transport का हम setting करवा देंगे उनको यह सब मगजमारी करने की जरूरत नहीं है और transport का जो actual भाड़ा कम से कम rate वाला रहेगा उनसे हम coordinate करके आपको machine dispatch कर देंगे वहां से machine पूचने के बाद आपको machine आपके वहां पर चालू करने के लिए machine पूरा fitted होता है आपको यह business के इंदर एकदम नए है तो हम आपको एक technician प्रोवाइड करेंगे वह technician आपके पास आएगा उनके पहले आपको machine को अपनी जगह पर रखके उसका electric fitting मेरा technician video calling से बोले वह इसाब से करवा लेना पड़ेगा और जो बोलेगा वह इसाब से आपको raw material purchase करना पड़ेगा raw material purchase होने के बाद वह अपना जो technician है वह आपके पास आजाएगा और पूरा का पूरा system आपको first level से लेके last level तक का पूरा समझा देगा और machine का operating system उसका maintenance system साबून और powder या नहने का साबून बनाने का आपको नहीं आता है तो उसकी पूरी formulation वह हफ्ता दिन रुकेगा और उसको आपको पूरा setup कर देगा आपके आपको और आपका कोई भरोसा मंद वरकर है उसको भी पूरा सिखा देगा उसका जो चार्दीज है वो टाइम पर जो रहेगा वो उसको पे करना पड़ेगा और जो भी रहेगा वो nominal कोई इतना बहुत बड़ा वो कोई कैमेश जैसा चार्जिस नहीं रहता है वो technician है वो technician का जो चार्ज रहेगा वो उसको हम आप जब आपका order रहेगा वो टाइम पर पता कि आपको शॉल रहेंगे और after sell यानि कि आपका एक साल में तो कोई problem हाएगा तो company उसमें manufacturing defect होगा तो आपको पूरा guarantee मिलता है लेकिन आपको after five years भी कुछ problem होता है तो हमारी company से आपको maintenance का कोई भी part चाहिए तो आपको मिल जाएगा जो भी charge रहता है वो nominal charge में आपको supply कर सकते है या तो मंगवा सकते हो यह machine और कच्चा माल खरिदने के लिए company के नाम, mobile number, contact number हमने इस वीडियो के description में डाला हुआ है वही से आप बहुत ही आसानी से इस machine को खरिद सकते हो हमारे कशने मार आप कही बर हो यह आसा नहीं कि गुज्यात में हो गुज्यात के बाहर भी आप बिना tension के कोई भी परेशानी के बिना आप साबून बनने का बिद्ने शुरू कर सकते हो और machine नरी खड़ी सकते हो बहुत ही विश्वास पून है और आपको पूरा support पूरा सही हो देगे जब तक आप बिद्ने शुरू नहीं कर सकते इसमें profit नहीं कमा होगे तब तक हम सहायता करेंग पूरे इंडिया लेवल में हमारा machine चलता है तीन अजार से ज्यादा machine हमारा चलता है और करीबन 20 से 25 country में हमारा export हो चुका है सही है आप समझ सकते हों दोस्तों कि यह बहुत ही बड़ा business company है आपको हर तरह की सहायता दे सकती है बहुत पूरा नहीं है उसको सभी तरह की experience है कि साबूद बनाने के machine में कौन-कौन से दिक्कत आती है और इसी तरह से उन्होंने यह machine मनाए कि आपको कोई भी तरह की दिक्कत ने आएगी और आप आराम से पैसा कमा सकते हो हिते हमारा जो customer है वह खरिना चाहिए तो आप उसका loan करना चाहिए तो किस तरह के आप सहायता कर सकते है रोनक भाई यह बात आपने एक सपोर्टिंग के लिए क्या है कि हम कस्टमर को उनके नाम का जो नाम से उनको loan लेना है उनके नाम का हम quotation बना के देंगे वह अपनी बैंक में जाके यह cooperation दिखा के अभी आजकल बहुत सारी योजना है चल रही है पदान मंत्री योजना और बहुत सारी मुख्य मंत्री य चल रही है सबसीडिया भी चल रही है तो यह वैलिड है हमारा quotation वह quotation में जाके उसका पूरा प्रोजेक्ट लगा के उपना loan ले सकते हैं दोस्तों आप इस कंपनी में से आप प्रदा मंत्री के लौन का भी आप कर सकते हो अगर आप अपने जिले में या बैंक के साथ connect हो तो आप लौन भी समें ले सकते हो और loan करके और भी आप मिद्ने शूरु कर सकते हो लौन में अधिया टरीया को अच्छा सवाल किया आप कि यह गाउं में चालू कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो रोनग भाई सबसे बढ़िया जो मार्केट है वो गाउं का ही है आप जो सहरों को छोड़के सहरों में आपको competition आएगी आप छोटे गाउं में या तो आप बनाओ सहर में और बेचो गाउं में तो भी बढ़िया रहेगा और गाउं में आपका खुझ का जमीन है यह है अपना घर है तो आप हरे गाउं में आपको मैं बताओ कि 30 साल हो गया हमने इंडिया के इतने छोटे-छोटे गाउं म तो हरे गाउं गाउं के अंदर यह साबून और पावडर का बिजनेस चालू हो गया है और और भी ज्यादा चालू होगा क्योंकि पैपुलेशन जितना ज्यादा है उतना प्रोड़क्ट ज्यादा बनेगा और अपना खुद का नाम बना के जब लोग बेचते हैं दोस्तों तो आज का वीडियो बहुत ही अच्छा रहा हम आज के वीडियो में साबून बनाने का बिजनेस के बारे में बहुत अच्छी जानकारी मिली है तो हम आपकी वज़े से ही इस बिजनेस के बारे में बताया और कोई भी इंसन बिजनेस कर सकता है और अच्छी कमाई कर सकता है भी बताया हमने इस में भी हमने बहुत अच्छा काम किया तो मिलते हम अगले वीडियो में तो यह बने रहे हमारे साथ अगले वीडियो देखने के लिए